फिल्म एडिटर बनकर आप बहुत क्रिएटिव सेटिस्फेक्शन के साथ बहुत अच्छा पैसा भी अर्न कर सकते हैं, बहुत रेस्पेक्ट भी कमा सकते हैं, बहुत सारे अवार्ड्स भी जीत सकते हैं। फिल्म एडिटिंग एक कमाल का प्रोफेशन है जहां पर आप पूरी की पूरी फिल्म को अपने सामने बनता हुआ देखते हैं और आपकी बनाई हुई फिल्म दर्शकों तक पहुंचती है। वो कहते हैं ना, फिल्म तीन स्टेज में बनती है। सबसे पहले जब उसकी राइटिंग होती है, दूसरी बार जब उसकी शूटिंग होती है और तीसरी बार अंत में जब उस फिल्म को एडिट किया जाता है। तो आज मैं एडिटिंग प्रोफेशन से जुड़ी हुई आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो 2000 से भी ज़्यादा वीडियो अवेलेबल है, जिनसे कि आपका Bollywood में आने का सपना बहुत आसान हो सकता है, साकार हो सकता है। तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। हाँ, तो फिल्म एडिटिंग, फिल्म एडिटिंग अपने आप में ना कमाल का क्रिएटिव एक प्रोफेशन है, जिसमें आपको ना अपने सामने पूरी की पूरी रॉ से एक फिनिश चीज बनती हुई नजर आती है। डायरेक्टर ने जो भी विजन रखा है, राइटर ने जो भी सोचा है, उसको जो मूर्त रूप देते हैं, उसको जो फाइनल रूप देते हैं, उसको जो फिनिश प्रोडक्ट बनाते हैं, वो बनाते हैं आप यानी कि एडिटर। कई बार तो एडिटिंग में ही फिल्म की कहानी को ही काफी हद तक बदल दिया जाता है। फिल्म एडिटिंग में इतनी पावर होती है। एक अच्छी फिल्म बुरी एडिटिंग की वजह से बेकार हो सकती है, उसी तरह एक अच्छे से शूट ना हुई फिल्म एडिटिंग में सुधारी जा सकती है। फिल्म हो, वेब सीरीज हो, सॉन्ग हो या कोई यूट्यूब का वीडियो हो, सभी को एडिटिंग करके ही फाइनल फुटेज में बदला जाता है, ये तो हम सभी जानते हैं। लेकिन ये वीडियो एडिटिंग कैसे होती है और किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है, आपको क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए, आप एडिटिंग कैसे सीख सकते हैं और एडिटिंग में अपना करियर कैसे बना सकते हैं, एडिटिंग के करियर में क्या-क्या होता है, ये सब शायद आप नहीं जानते होंगे। तो आज के वीडियो में यही सब डिटेल में मैं बताने वाला हूं। तो सबसे पहले समझते हैं कि वीडियो एडिटिंग होती क्या है। वीडियो शॉट्स या फुटेज में काट-छाट करके उसे एक सीक्वेंस में अरेंज करके एक नया और अच्छा वीडियो बनाने की जो प्रोसेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं वीडियो एडिटिंग। देखिए, जब भी कोई वीडियो शूट होकर के आता है तो वो अलग-अलग क्लिप में रहता है। उन सभी क्लिप को एक सीक्वेंस में जोड़ना और जो अनावश्यक पार्ट है या अननेसेसरी पार्ट है उनको काट करके हटाना एडिटर का काम होता है। फिल्म के एडिटिंग में dialogue, background music, sound effects, ये सभी को एक साथ एडिट किया जाता है। वहीं अगर म्यूजिक वीडियो की एडिटिंग है तो उसको म्यूजिक, बीट्स और लिरिक्स के हिसाब से वीडियो को एडिट करना होता है। यहां पर एक बात क्लियर कर देता हूं कि एडिटिंग पोस्ट प्रोडक्शन का एक पार्ट है, लेकिन कई बार लोग एडिटिंग को ही पोस्ट प्रोडक्शन समझ लेते हैं, जो कि पूरी तरह से सही नहीं है। क्योंकि पोस्ट प्रोडक्शन में एडिटिंग के अलावा colour correction, DI, mixing, VFX, music, titling, बहुत सारी चीजें आती हैं। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि वीडियो एडिटिंग के जो सबसे खास सॉफ्टवेयर हैं वो कौन-कौन से हैं। Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro X, ये दोनों सॉफ्टवेयर फिल्म एडिटिंग में सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं। इसके अलावा फिल्मोरा, I movie, power direct, KineMaster जैसे कई सॉफ्टवेयर हैं जिन्हें आजकल लोग यूट्यूब वीडियो एडिट करने के लिए यूज़ करते हैं। यदि आप एक एडिटर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको सॉफ्टवेयर का नॉलेज होना चाहिए, यानी उसे चलाना आना चाहिए। आप ये कैसे सीख सकते हैं वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी हम बात करते हैं कि एक एडिटर को क्या-क्या काम करना होता है और किस तरह से वो करते हैं। फिल्म एडिटर को एक डायरेक्टर की तरह सोचना होता है, कहां पर कौन सा शॉट कब इस्तेमाल होगा, ये सब कहानी के हिसाब से एक फिल्म एडिटर सोचता है। फिल्म एडिटर को अलग-अलग तरह के transition effects, graphics, frame rate, video format के बारे में नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो एक एडिटर का पहला काम होता है अनवांटेड फुटेज को हटाना। एडिटिंग में यह सबसे सरल और सबसे आम काम है। इसमें वो शॉट्स जो उपयोग करने लायक नहीं है, सबसे पहले उन शॉट्स को हटा दिया जाता है। फिर इसके बाद बेस्ट फुटेज को चूज किया जाता है, क्योंकि शूटिंग के दौरान एक ही शॉट को कई बार शूट किया जाता है, तो जो टेक सबसे बेस्ट है उस टेक की फुटेज को यूज किया जाता है। शूटिंग के दौरान शॉट लेने से पहले जो क्लिपिंग, अ, की जाती है उसमें शॉट नंबर, टेक नंबर सब कुछ लिखे होते हैं और क्लैप शीट में लिखा होता है कि कौन सा शॉट एनजी है, एनजी मतलब नॉट गुड, और कौन सा गुड है। एडिटर ये सब शीट देखकर फुटेज को चुनते हैं। अब जब फुटेज को जोड़कर एक सीक्वेंस बनाया जा रहा हो तब एक एडिटर को इस बात का खास ध्यान रखना होता है कि कहानी का फ्लो बना रहना चाहिए, वो सीक्वेंस एंगेजिंग लगना चाहिए, क्योंकि एक ही तरह की फुटेज से एक एडिटर अलग-अलग तरह के सीक्वेंस या फाइनल वीडियो बना सकता है। तो पूरी कोशिश यही होना चाहिए कि कहानी के हिसाब से फाइनल वीडियो एक फ्लो में बहे। एक अच्छा एडिटर स्टाइल और पेस से वीडियो के मूड को पूरी तरह से बदल सकता है। इसके अलावा ट्रांजिशन, इफेक्ट, म्यूजिक, ग्राफिक्स को ऐड करके वीडियो को और भी आकर्षक बना सकता है। ये तो हुआ कि एक एडिटर काम किस तरह करता है। अब बात करते हैं कि यदि आपको एडिटर बनना है तो आप कैसे एडिटर बन सकते हैं। एडिटर बनने के लिए सबसे पहले video editing software सीखना जरूरी होता है, लेकिन यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि सिर्फ सॉफ्टवेयर सीखने भर से कोई फिल्म का एडिटर अच्छा एडिटर नहीं बन सकता, क्योंकि वीडियो एडिटिंग एक कला है। सॉफ्टवेयर की मदद से आप वीडियो में काट छांट तो कर सकते हैं, इफेक्ट तो जोड़ सकते हैं, लेकिन किसी भी वीडियो को कहां पर कितना कट करना है, कौन सा शॉट कितने टाइम का रखना है, कौन सा वीडियो इफेक्ट किस शॉट में इस्तेमाल करना है, ये सब कला, क्रिएटिविटी वीडियो एडिटर को किसी अच्छी जगह से सीखने में ही मिल सकती है और फिर वह धीरे-धीरे काम करके अपने एक्सपीरियंस से ये सब चीज़ें इस्तेमाल अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से कर सकता है। अब क्वेश्चन उठता है कि एडिटर बनने के लिए एजुकेशन या क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए। तो देखिए, वैसे तो एडिटर बनने के लिए आपको किसी भी खास डिग्री की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन एक बेसिक एजुकेशन किसी भी फील्ड के लिए ज़रूरी है। इसी तरह से वीडियो एडिटर के लिए भी बेसिक एजुकेशन जरूरी है। टेंथ या ट्वेल्थ पास होने के बाद इस कोर्स को करके अपना करियर बहुत आसानी से बनाया जा सकता है। इसके अलावा एक एडिटर को डायरेक्टर, सिनेमाटोग्राफर और भी प्रोफेशनल लोगों से प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करना होता है। इसके लिए एक वीडियो एडिटर के पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होना भी बहुत ज़रूरी है। और अगर आप वाकई प्रोफेशनली प्रैक्टिकली सीखना चाहते हैं तो JoinFilms Academy में प्रैक्टिकल फिल्म एडिटिंग कोर्स है, जिसका कॉन्सेप्ट है Learn film editing by editing the film. यहाँ पर आपको सारी रॉ फुटेज दी जाती है और आप इंडिपेंडेंटली मेंटर के डायरेक्शन में और उनकी गाइडेंस में ट्रेनिंग लेते हुए, आ, वीडियो सॉन्ग एडिट करते हैं, कॉर्पोरेट फिल्म एडिट करते हैं, फीचर फिल्म एडिट करते हैं, वेब सीरीज। तो जब आप इस तरह के प्रोफेशनल वर्क करते हैं तो आपका जो एडिटिंग सेंस है वो बहुत अच्छे से डेवलप होता है, बहुत स्ट्रांग हो जाता है। इस कोर्स को करने के बाद अगर आप किसी को भी ज्वाइन करना चाहेंगे तो आराम से वो आपको ले लेगा, बिकॉज आपको प्रैक्टिकल नॉलेज है। अब सवाल ये उठता है कि एडिटिंग तो सीख ली, तो इसमें करियर और opportunity क्या-क्या है। जिस तरह से वीडियो प्रोडक्शन का डिमांड बढ़ रही है, एक वीडियो एडिटर की भी डिमांड उसी हिसाब से बढ़ रही है। Film, television, ad film, music video, news channel, YouTube content, इन सब के लिए वीडियो एडिटर की ज़रूरत होती है। एक वीडियो एडिटर के लिए काफ़ी स्कोप है। सॉफ्टवेयर सीखने के बाद किसी शॉर्ट फिल्म एडिटर के रूप में काम करके अनुभव हासिल कर सकते हैं। वहीं शॉर्ट फिल्म को किसी प्रोडक्शन हाउस में डेमो रील के रूप में दिखा के भी वीडियो एडिटर के जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसी वजह से मैंने आपसे कहा कि JoinFilms Academy ने जो एडिटिंग का कोर्स डिज़ाइन किया उसमें प्रैक्टिकल चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान दिया है। यहाँ तक कि ये भी है कि दो महीने आप इंटर्नशिप भी करते हैं, तो आपको इंटर्नशिप में क्या होता है, आप टाइमलाइन में काम करते हैं, आप ऑन डिमांड काम करते हैं, तो आप बहुत अच्छे से सीख पाते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं बहुत अच्छे से प्रैक्टिकली फिल्म एडिटिंग, तो स्क्रीन पर जो नंबर है JoinFilms की सपोर्ट टीम का, उसको कॉल करके पूछ सकते हैं कि कब से आप शुरुआत कर सकते हैं। आई होप कि जिस तरह से फिल्म इंडस्ट्री में अलग-अलग जॉब प्रोफाइल्स प्रोफेशन हैं, उनको मैं आपको जब डिटेल में बता रहा हूं तो आपका माइंड भी ओपन हो रहा होगा, आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो रहे होंगे। आप कौन से प्रोफेशन के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं डिटेल में मुझे कमेंट करके बताइए। जो सबसे ज़्यादा डिमांड आएगी मैं उस प्रोफेशन के बारे में वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए ज़रूर लेकर आऊँगा। जिस तरह से इस चैनल पर 2000 से ज़्यादा वीडियो अवेलेबल हैं और इसी वजह से इसको कहा जाता है Bollywood का गूगल JoinFilms यूट्यूब चैनल। मतलब आपके मन में जो भी डाउट है, क्वेश्चन है, बस उसको टाइप कीजिए यूट्यूब के सर्च बार में, साथ में JoinFilms टाइप कीजिए, आपको आंसर के रूप में एक ना एक वीडियो जरूर मिल जाएगा। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि कभी भी आपके करियर से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट वीडियो गलती से भी मिस ना होने पाए। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।